Police इस पूरे मामले की इन्वेस्टिगेशन कर रही है। आपको ये भी बता दें कि इससे पहले अब चूंकि लॉरेंस बिश्नोई गैंग का कनेक्शन सामने आ चुका है तो इसे इस एंगल से भी जांचा जा रहा है। सलमान खान के चूंकि करीबी रहे baba siddiqui और मुलाकात की कई मर्तबा ऐसी तस्वीरें सामने आई और इसी की अब जांच पड़ताल की जा रही है। फिलहाल baba siddiqui केस में अब तक 3 थ्योरी सामने आ चुकी है। अब ये तीनों थ्योरी क्या कहती है आपको समझाते हैं। पहला, सलमान खान से दोस्ती, दूसरा अंडरवर्ल्ड का हाथ और तीसरा राजनीतिक रंजिश। हालांकि अभी पूरे मामले की जांच की जा रही है। इन तीनों में से कोई थ्योरी सही है या फिर कोई चौथी थ्योरी इस मर्डर को लेकर सामने आ सकती है, यह भी देखना होगा। अलग अलग 3 तस्वीरें आपके टीवी स्क्रीन पर इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं। 3 थ्योरी जो अभी तक समझ में आ रही है उनके हिसाब से ही जांच पड़ताल को आगे बढ़ाया जा रहा है। सबसे पहले सलमान से दोस्ती, क्योंकि इसमें लॉरेंस बिश्नोई एंगल सामने आ चुका है। सलमान खान से बहुत अच्छे रिश्ते बताए जाते थे baba siddiqui के। baba siddiqui murder केस से जुड़ा हुआ एक बहुत बड़ा अपडेट मिल रहा है, वो भी news18 India पर आपको बता दें। मर्डर का चश्मदीद सामने आ चुका है। news18 india से बातचीत में चश्मदीद ने बताया है कि जिस वक्त मर्डर हुआ उस समय काफी आतिशबाजी हो रही थी। आप भी सुनिए।
पूरे शूटआउट के समय इस समय जो जिन्होंने पूरी घटना को देखा था वो आई विटनेस हमारे साथ हैं, सतपाल जी हैं। सर, क्या हुआ था एग्जैक्टली कल?
देखिए, आप ये नहीं कह सकते कि घटना मेरे सामने हुई थी। मैं ये खाली कह सकता हूँ कि हमने लोगों को भागते हुए सुना जब हम दुर्गा पंडाल की मूर्तियाँ वगैरह लेके जा रहे थे यहाँ से गाजे बाजे के साथ, तो उस वक्त कुछ लोग वहाँ से दौड़ कर आए कि नहीं आगे फायरिंग हो गई है, सब लोग अपने अपने घरों को जाओ। तो फिर हम लोग भी वहाँ से रिटर्न हो गए, अपने बच्चों को मतलब जो भी फैमिली वाले थे वो सब लेके अपने इधर उधर तितर बितर हो गए।
ओके
बस इतना ही पता है।
ओके, कितने बजे की घटना थी?
ये करीब 9:30 के आसपास की बात है।
ओके, जब ये फायरिंग होती तो पता चला कि देवी माँ की विसर्जन के लिए ज़्यादा
विसर्जन के लिए हाँ, देवी माता की सारी तैयारियाँ हो गई थी, सारे लोग अपनी गाड़ियाँ ले लेके जा रहे थे।
उस समय पटाखे भी बहुत ज़्यादा छूट रहे।
पटाखे काफ़ी फोड़ रहे थे क्योंकि माहौल तो ऐसे ही था दुर्गा माता का, तो लोग पटाखे भी छोड़ रहे थे।
ओके, तो उसमें पता नहीं चला कि फायरिंग हुई क्या हुआ।
नहीं, उसमें कुछ आवाज़ वगैरह कुछ नहीं आई।
तो आप लोग जब बाबा सिद्दीकी गाड़ी थी और आप लोग कितना डिस्टेंस है आप लोग का?
नहीं, करीब 100 मीटर के आसपास करीब यहाँ थे हम लोग, गाड़ी यहीं पहुँची थी और वहाँ से तो काफ़ी 100-150 मीटर के आसपास है।
हाँ,
तो वहाँ से लोग भागते हुए आए कि नहीं नहीं फायरिंग हो गई, तो हम लोग भी अपने अपने घरों को चले गए।
ओके, तो वहाँ पे उस आरोपी को पकड़ा किसने था? पुलिस ने पकड़ा था कि आम पब्लिक ने?
नहीं, कुछ नहीं, हमें नहीं पता जी।
अच्छा, लेकिन जिस समय फायरिंग हुई थी पटाखे खूब चल रहे थे।
हाँ, पटाखे खूब चल रहे थे।
और सीधा रुख करते हैं, इस वक्त मेरे साथ आनंद तिवारी लाइव मौजूद है, विवेक भी मुंबई से लाइव मौजूद है, उनका भी यहाँ पर रुख करेंगे क्योंकि देखिए पूरी तरह से इन्वेस्टिगेशन जो है इस पूरे मामले की चल रही है। आनंद तिवारी का सबसे पहले रुख कर लेते हैं। आनंद, अब चूंकि विवेक ने जो चश्मदीद वहां पर मौजूद थे उनसे भी बात की, बताया ये जा रहा है कि वहां पर आतिशबाजी हो रही थी, यानी कि इसकी पूरी रैकी की गई होगी और उसके बाद इस पूरे हत्या को अंजाम दिया गया। क्या कोई और अपडेट अभी तक मिल पाया है? क्योंकि एक थ्योरी ये भी कह रही है कि 4 शूटर हो सकते हैं जिनमें से 2 ही अभी पुलिस के हत्थे चढ़े। आनंद।
देखिए बिल्कुल लवीना, ये जो पूरा शूट आउट हुआ है, ये हत्याकांड हुआ है, इसको पूरी प्लानिंग के साथ अंजाम दिया गया है। और इसकी सबसे बड़ी वजह ये निकल के आती है कि जिस तरह से जब baba siddiqui अपने बेटे के दफ्तर से निकलते हैं तो कुछ दूरी वो चलते हैं, उसके बाद उन्हें घात लगाए जो शूटर्स होते हैं वो टारगेट करते हैं और उसके बाद बहुत नज़दीक से उन्हें गोली मारी जाती है 9 mm के पिस्टल से। ये इस और अंदाज़ा इससे आप लगा सकते हैं कि शूटर्स को बाकायदा कोई ट्रेनिंग दी जा रही थी। इसके अलावा उनसे फ़ोन के ज़रिए कोई बात कर रहा था, उन्हें टारगेट जो है वो सिलेक्ट कराया गया और उसके बाद बाकायदा लॉजिस्टिक और जो वेपन्स है वो उन्हें प्रोवाइड कराया गया और उसके बाद ये पूरा हत्याकांड को अंजाम दिया गया। अभी जैसा कि विवेक भी बता रहे हैं कि अभी 2 लोगों की गिरफ्तारी होना इसमें बाकी है। उनकी गिरफ्तारी को लेकर लगातार जो रेड्स हैं वो मुंबई पुलिस की जारी हैं और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की काउंटर इंटेलिजेंस यूनिट, हरियाणा और यूपी पुलिस भी लगातार इस हत्याकांड को लेकर अपनी तफ्तीश कर रही है, क्योंकि जो 2 शूटर हैं, जो एक हरियाणा से आता है, एक यूपी से आता है, तो उनके लगातार मूवमेंट को भी जो है वो ट्रैक किया जा रहा है कि कैसे वो मुंबई तक पहुंचे, कहां पे वो रुके, कितनी बार उन्होंने रेकी की baba siddiqui की और उसके बाद इस हत्याकांड को अंजाम दिया गया।
ठीक है आनंद, आप बने रहिए। विवेक भी मेरे साथ लाइव मौजूद है। विवेक, चूंकि अब पूरा का पूरा जो कनेक्शन है वो लॉरेंस बिश्नोई गैंग से जुड़ा हुआ बताया जा रहा है, हालांकि जैसा आनंद ने बताया इसकी पूरी इन्वेस्टिगेशन चल रही है। अब चूंकि सलमान खान तो बेहद करीबी भी बताए जाते रहे baba siddiqui के, आपके पास कोई जानकारी वहां से कोई अपडेट आया हो या सलमान खान की तरफ से इसको लेकर कुछ रिएक्शन?
लवीना, देखिए जो मॉडस ऑपरेंडी सलमान खान की शूटआउट में यूज़ हुई थी वही सेम मॉडस ऑपरेंडी baba siddiqui के हत्याकांड में भी हुई है, क्योंकि जो शूटर्स थे वो सलमान खान में भी बाहर से आए थे, यूपी हरियाणा से आए थे। इस मामले में जो शूटर्स हैं वो हरियाणा और यूपी से आए हैं। मैं आपको तस्वीर दिखाना चाहूँगा लाइव स्पॉट जहाँ पर ये पूरा हत्याकांड हुआ। आप साफ तौर पर देखते हैं पूरे जो जहाँ पर शूटआउट हुआ था वहाँ पर पुलिस ने कॉर्डन ऑफ करके रखा हुआ है। baba siddiqui की जो गाड़ी थी वो इसी जगह पर रुकी हुई थी और जैसे ही baba siddiqui अपनी गाड़ी में बैठने के लिए यहाँ पर पहुँचे, उन्होंने गेट का दरवाज़ा खोलकर अंदर बैठने की कोशिश की। उसके बाद उनके ऊपर ताबड़तोड़ गोलियां चलाई जाती हैं। 6 गोलियां यहाँ पर दिखाई दे, आपको शेल दिखाई दे रहे होंगे जो मुंबई पुलिस और एफएसएल ने राउंड ऑफ करके रखा हुआ है। 3 गोलियों का जो निशान बनाया जा रहा है वहाँ पर एग्जैक्टली baba siddiqui खड़े हुए थे, जहाँ पर उनको ताबड़तोड़ 3 गोलियाँ लगी थी। 2 गोलियाँ उनके सीने में लगी और एक गोली जो दूसरे उनके साथ समर्थक था उसके पैर में लगी। तो कुल मिला के 6 गोलियाँ यहाँ पर चलाई गई थी। 6 गोली का निशान यहाँ पर मुंबई पुलिस ने पॉइंट ऑफ किए हैं। पूरे एरिया को कॉर्डन ऑफ कर दिया गया है। अब मैं आपको वो तस्वीर दिखाऊंगा जहाँ पर baba siddiqui जो थे अपने बेटे जिसान सिद्दीकी के दफ्तर में थे। कल दशहरे का दिन था, baba siddiqui लगातार अपने कार्यकर्ताओं से मिले थे। यहाँ से 50 मीटर की दूरी पर, अगर मैं अपने कैमरामैन देव को बोलूँ तो आपको दिखाते हैं, यहाँ से महज 50 मीटर की दूरी पर baba siddiqui के बेटे जिशान सिद्दीकी, जो कांग्रेस के नेता हैं और इसी इलाके बांद्रा ईस्ट के विधायक भी हैं, वो भी अपने पिता के साथ थे। बताया जा रहा है कि जिशान को कोई इंपॉर्टेंट कॉल आ गया था जिसकी वजह से वो निकल गए थे। वो देखिए सामने की तस्वीर में दिखाऊं तो ये जिशान सिद्दीकी का दफ्तर है। यहाँ पर baba siddiqui शाम 7:30 बजे इसी दफ्तर में आए थे, लोगों से मिल रहे थे, कार्यकर्ताओं से मिल रहे थे। फिर 9:10 पर baba siddiqui यहाँ से निकलते हैं और अपनी गाड़ी की तरफ, महज 50 मीटर की दूरी है, अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ते हैं। उसी समय ये पूरी जो है वो हत्याकांड जो लोग हैं वो अंजाम देते हैं। बताया जा रहा था कि पूरी की पूरी रेकी की गई है, पूरी प्लानिंग की गई कि किस जगह शूट आउट करना है, कब शूट आउट करना है। और देखिए सबसे जो अहम बात है, जो आई विटनेस भी बता रहे थे कि जिस समय जब ये शूट आउट हो रहा था उस समय दुर्गा जी का विसर्जन के पूरा प्रोसेसन चल रहा था, बहुत ज़्यादा पटाखे चल रहे थे, भीड़ भी बहुत ज़्यादा थी।
जी।
इसका फ़ायदा आरोपी ने उठाया। उनको लगा कि अगर पटाखा जलते समय शूट आउट कर देंगे तो किसी को पता नहीं चलेगा। लेकिन baba siddique के आसपास जितने कार्यकर्ता जो लोग थे, जैसे ही देखा baba siddique को गोली लग गई है, बहुत ज़्यादा अफरा तफरी मच गई, लोग चिल्लाने लगे। लेकिन फॉर्चुनेटली दशहरे के मौके पर मुंबई पुलिस का बंदोबस्त बहुत ज़्यादा लगा हुआ था सड़कों पर लॉ एंड ऑर्डर को हैंडल करने के लिए। पुलिस आगे थी और जो आरोपी थे उन्हें बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था कि वो गिरफ्तार, उन्हें पुलिस पकड़ लेगी। पुलिस जो आगे बैरिकेडिंग लगा खड़ी थी, उन्होंने दोनों आरोपी मौके पर पकड़ा। तीसरा आरोपी है वो फरार हो गया है और उसकी तलाश की जा रही है।
ठीक है विवेक, आप बने रहिएगा, मैं लौटूंगी आपके पास।
नबीना।
लेकिन देखिए, आपको बता दें, baba siddiqui की हत्या शनिवार रात करीब 9:15 बजे के वक्त की गई। ये हमला करने वाले 3 शूटर चेहरे पर रुमाल बांधकर वहां पहुंचे थे। हालांकि पुलिस ने 2 आरोपियों को बाद में गिरफ्तार कर लिया, जबकि एक आरोपी यहां से फरार हो गया। गिरफ्तार आरोपियों में से एक आरोपी उत्तर प्रदेश का है, जबकि दूसरा आरोपी हरियाणा का रहने वाला है। इस घटना के बाद मुंबई पुलिस की 5 टीम और क्राइम ब्रांच इस पूरे मामले की जांच पड़ताल यहां पर कर रही है। आपको अलग अलग 5 तस्वीरें इस वक्त आपके टीवी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। baba siddiqui की हत्या की गई और उसके बाद से सवाल यही उठ रहा है कि आखिर इस हत्या के पीछे कौन है। सिद्दीकी को 2 गोली यहां पर लगी, 3 से 4 राउंड यहां पर फायरिंग की गई और उसके बाद उनकी मौत हो गई। 2 आरोपी हालांकि गिरफ्तार हो चुके हैं, जैसा विवेक भी बता रहे थे। चूंकि दशहरे का दिन था, वहां पर कानून व्यवस्था को संभालने के लिए पुलिस की ज्यादा तैनाती सड़कों पर थी और जैसे ही इस हत्याकांड को अंजाम देकर वो शूटर्स भाग रहे थे, पुलिस की तरफ से उन 2 शूटर्स को पकड़ लिया गया। हालांकि एक आरोपी जो था वो यहां से फरार हो गया।